हमें नहीं चाहिए एंपियार हमें चाहिए रोजगार पहना मैं होगा जो को इस सौने भरेगा धर्म के आधार पर नागरिक्ता ना रखी जाए आधार पर नागरिक्ता संशोधन कानून और नारसी को लेकर बहस जारी ही थी कि केंदर सरकार ने नैशनल पॉपॉलेशन रजिस्टर यानि के नपियार को अपडेट करने को लेकर मन्जूरी दे दी नपियार को मन्जूरी क्या मिली विपक्ष को मानो बैठे बिठाए एक मुद्दा मिल गया सरकार पर हमलावर होने का कॉंग्रिस जिसके शासनकाल में पहली बार नपियार लाया गया वो भी अपने लाए नपियार के खलाप आवाज उठाने लगी बस फिर क्या था तमाम विपक्षी पार्टियों में मानो इसके विरोध में अपनी आवाज बुलंद करने की एक होड सी मच गई विरोध के इस होड में अखलेश यादव ने आगे बढ़ते हुए नपियार का फॉर्म नभरने की बात कह डाली अखलेश यादव रोजगार और नपियार का मुद्दा उठाते हुए कहा है कि प्रदेश में रोजगार नहीं है युवाओं को नपियार नहीं रोजगार चाहिए बीज़ेपी विपक्ष को बाटना चाहती है हिंसा में पुलिस की गोलियों से जान गई है फॉर्म नभरने पर कौन सी धारा लगेगी बार-बार ये बात कह रहे हैं अखलेश यादव कि मैं फॉर्म नहीं भरूँगा नपियार का कौन सी धारा लगाओगे बताओ क्या करोगे तो क्या अखलेश खुले आम सरकार के फैसलों का विरोध कर रहे हैं और खुद ही विरोध नहीं कर रहे हैं बलकि लोगों को भी उनके साथ विरोध करने के लिए कहते हुए नजर आ रहे हैं अब सवाल ये उठता है कि अखलेश को नपियार से दिक्कत क्या है ऐसे तमाम सवालों के जवाब चलिए अगले एक घंटे में हम अपनी चर्चा में इनके जवाब जाने की कोशिश करेंगे लेकिन चलिए उससे पहले नज़र डालते हैं इस रिपोर्ट पर इस रिपोर्ट पर नज़र डाली और समझने की कोशिश कीजिए कि सियासत कौन कर रहा है अगर शुरुत पड़ी तो पहला मैं हूँगा जो कोई फॉर्म नहीं भरेगा अगर आज़का दोगे के नहीं दोगे सवाल यह है यह जिस फॉर्म की बात अखलेश यादव कर रहे हैं वो नपी आर का फॉर्म है पहले CAA और फिर NRC के विरोध के बाद अखलेश यादव की लड़ाई का अगला मुद्धा NPR है एक बार फिर अखलेश ने विरोध की आवाज बुलंद कर दी है और इस बार तो अखलेश अपने साथ साथ लोगों को भी NPR का फॉर्म न भरने की सलाह देते नजर आ रहे हैं आप भी सुनिए कि NPR हम नहीं भरेंगे और हम तो अपील करेंगे और उसे भी कि आगे आएं और जो सत्यागरे का ये आंगोरन समाजवादियों ने आदेश के लिए छिड़ा है उसमें हम सब लोगों का सहयोग करें हम नहीं भरेंगे NPR हम नौजवान मांगेंगे रोजगार NPR के बदले रोजगार के नारों के साथ ही अखलेश यादव ने अब सरकार पर कई सवाल दा गए है आधार, NPR, NRC सब के बहाने सरकार को आड़े हाथ हो लिया और सभी फैसलों को नाकामी छिपाने का एक नकाब करार दिया उस समय सरकार को जुखना पड़ा था में आधिवासी रोग हैं करिये हमें नए साल पर मिलने आए सफेरे रोग और उन्होंने का हमारे पास तो कुछ नहीं है जब से सुप्रीम कुर्णे साथ शीने हैं हम पर केवल बीन बचाए हम पर तो घर भी नहीं है तो इसलिए ये जहां ये NPR लाना चाहते ही गरीवों के खिलाफ है देश की बड़ी संख्या में आवादी है मैं सरकार सी जानना चाहता हूं कि आधार में नजाने कितने आपने पन्ने भरवाई हैं पूरे परिवार की जानकारी लिए है आपने बच्चों की जानकारी लिए है खेती की जानकारी लिए है आपके टेलिफॉन दंब की जानकारी है और बैंक्स की जानकारी है आपने हमारे बैंक को जोड़ दिया, आप मुबाइल को जोड़ना चाहते थे, ऐसी कौन सी जानकारी है जो आपके पास आधार में नहीं है, NPR से हसित करना चाहते हैं। रोजगार के लिए पूछें, तो बताओ नौजवानों, आपको NPR चाहिए कि रोजगार चाहिए सवाल यह है। बहुत बड़ा हिस्सा विदेश में हुआ है। और वो उन लोगों में हैं जिन्नोंने विदेश के कई देशों का भ्रवन किया हैं और पढ़े लिखें हैं। अखलेश यादव के विरोध पर बीजेपी भी पूरी तरह हमलावर हो गई है। NPR को लेकर अखलेश के फॉर्म न भरने के फैसले को बीजेपी ने समवधान का विरोध करार दिया है। साथी रोजगार पर अखलेश के सवाल पर बीजेपी सफाई देती नजर आई। आप देश की मुख्यधारा से लोगों को वंचित करने का सड़ेन कर रहे हैं। समवधान का खुलम-खुला उलंगन करने का आवहन कर रहे हैं। यह मैं समझता हूँ कि उनके प्रकृष्टी में है और उनको साथ जानकारी का अभाव है। CAA और NRC के बाद अब NPR पर सियासी तलवारे खिच गई हैं। पक्ष और विपक्ष आमने सामने हैं और जंग आरपार की हो चली है। अखलेश NPR के बदले रोजगार मांग रहे हैं। यूपी में दंगा करने वालों की मदद करने का वादा भी कर रहे हैं। लेकिन इन वादों और दावों का नतीजा क्या निकलेगा ये तो आने वाला वक्त भी बता पाएगा। विर रिपोर्ट आर्नाइन टीवी तो NPR पर आर पार ऐसे में आर नाइन टीवी कुछ सवाल खड़े करता है NPR से क्यों घबरा रहे हैं अखलेश यादव क्योंकि बार बार विरोत करते नजर आ रहे हैं क्या रहे हैं हम फॉर्म नहीं भरेंगे क्या कर लोगे क्या अब NPR के बहाने सियासत की जा रही है NPR को लेकर कन्फ्यूजन कौन पैदा कर रहा है क्योंकि BJP ही अलग-अलग बाइट देती नजर आ रही है बताएंगे कि इस पर भी क्यों दो अलग रहा है रोजगार पर अखलेश के दावे में कितना दम है रोजगार की बात उठाई है और सही बात है कि रोजगार तो चाहिए लेकिन इन दावों में कितना दम है क्या ये भी सिर्फ राजनीती के लिए तो नहीं किया जा रहा है चलिए इन्ही सवालों का जवाब ले लेंगे आज हमारे पैनलिस से आपका इंट्रोडक्शन कराती हूँ आज पैनल में और वरिष पत्रिकार के तोर पे रमेश ठाकुर भी हमारे साथ पैनल में मौजून है आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले तो आपी के पास आना चाहूंगी संजीव जी क्या कंफ्यूजन है क्यों नहीं भरेंगे फॉर्म फॉर्म नहीं देखिए हमारे देता अकलेस यादाजीव ने बिल्कुर सही कहा है सबसे पहले रोजगार चाहिए उसके बाद ही बात हो ही उन्होंने ये कहा है कि पहले हमें रोजगार चाहिए जोहीन भारते जनता पार्टी के जूटे लोगों ने देश को गुमरह करके सत्ता में यह लो बात करते हैं, कहीं भी चिकिश्चा की कोई बात नहीं करेंगे, सिच्छा की बात नहीं करेंगे, रोजगार की बात नहीं करेंगे, नोजवानों की बात नहीं करेंगे, किसानों की बात नहीं करेंगे, किसानों पर गोलिया चलवाएंगे, आखिर ये भारत्य जनता पार्टी इनका कोई मकसद नहीं तो आप लेकिन फॉम क्यों लोगों को बढ़ताएंगे तुम भेना थेले ऊंट पड़ी लिकी है पुरा प्रदेश पड़ालिकर बाताएं उनको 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 जो है ये पकोड़े तलने तक की इनोंने बात तर दीई तो रोज़ार मिलेगा न सर देखिए पकोड़े तल के इंसान कमा लिए क्या आप इसे छोटा काम समझे है जिस गांधी जी को आपके निता करते हैं वो किसी काम को छोटा नहीं कहते थे आपके हिसाब से गांधी जी को भी खंडों में बांट रखा है आपके खुद के नेता क सव्चार काय अवाले को लए ठीजिक अब कर दो रमसाव आपके रादे छी चाहे है मुद्धा पॉ compass है मिता अज़ू समझ में आता है रोजगार चाहिए न करो तो अद्टेक काम जोते हैं रोजगार पह至ंवाँ देखिए-घाboards रोजगार आप देखिए बेरोजगारी बढ़ रही है ने आपका पॉइंट से ये रोजगार चाहिए आप कहरो किसानों के हालत देखलो बात से हैं ने यही दयास? नहीं आपको विरोध के लिए विरोध करना नावेद याज यही स्टेंड है क्या सपा वाला स्टेंड आपका भी है कुछ दिनों के लिए ही सभी साथ तो हुए थे हम साथ साथ हैं साथ लंबा चला नहीं देखिए मैं पहले तो इस बात का सवाल है कि NPR ऐसी कौन सी जानकारी चाहता है जो आधार कार्ड आपको नहीं देता आपका पहचान पतर आपको नहीं देता आपका पासपोर्ट आपको जानकारी नहीं देता आपको नहीं देता नहीं देता आपको पूपलेशन घटी बढ़ती नहीं है लोग मरते नहीं है लोग पैदा नहीं होते लोग इचे अधर आते नहीं है संदिक नागरिकों को जूटे जूटी साजिश रखने का हमें शक है संदिक नागरिकों की पहचान हो जाएगी आप ये भी कह रहे हैं देखे ब्रहमित मत कीजे लोगों को बैटकर अच्छी बात है ना जो अगर संदिक नागरिकों की बताइए मुझे संदिक नागरिकों की सूची में दाल दिया जाएगा अपना जनल और NPR में आपको पता चलेगा कि बहुत से लोग अपने देश के अंदर 50% जिने अपने जनम दिन नहीं बता हो अपने मादा पीता का जनम दिन कैसे बताएंगेगे, इन प्र पर और सभी पारटिया एक तरफ आ गई है, कॉंग्रेस के शार्षन काल में लाया हुआ चीज है, फिर इतनी आपतिक यह हुए, अगले बात में पोई कहा ह लेकिन कई बार हमें मुद्धा देखना चाहिए किLER हमें इस जड़ा मुद्धा है तो आपको क्या आपत्ती है और इसको लागू करने में या उसकी डिटेल क plaint समस्या एक ही है कि केंद्र जुमें बैठी सरकार अगर कोई ऐसा काम भी कर दे जिससे पूरे विश्व में पूरे देश में अगर कोई हमें ऐसा कोई काम हो रहा है जिससे हमारी सुरक्षा के लिए हमें एक पहचान मिल रही है उससे हमें फायदा हो रहा है लेकिन क्या है कि हर चीट में विरोध करना जो होता है वो कहीं ना कहीं दुर्भागे पूर्ण होता है अब यह सपा के नेता जो बयान देने बड़ा हास्यप्रद है कि इसमें संदीत की पैचान होगी आप खुद ही कहरें उसमें फायदा तो इसमें दिक्कत क्या आपको आप भी साथ में हैं संजे गुपता जी कॉंगेस भी सपा बसपा के ही सोच पर चल रही है या फिर आप विरोध करके फस्ते हुए नजर आ रहे हैं तो आप चलो भाईया कहीं कुछ रास्ता नहीं बचा तो विरोध कर ले मैं इसमें दूसरी बात रखना चाहता हूं मुझे कहने तो दीजिए क्योंकि आप उसको चला रही है संचालित कर रही है तो मुझे भी अपनी बात कह नहीं है और आपने पूछा है तो मैं आपको जिम्मेदारी से बताना चाहता हूं कि यदी ये NPR ठीक दिशा में हो रहा होता यही यदी ये NPR 10 साल पहले वाला होता इस देश में किसी को तराज नहीं होता आज समस्या क्या है कि बड़े बड़ा अजीब तरह का महौल है कि जो सरकार जो जो चीजे करती दारी है और पूरी मीडिया या पूरी चर्चा आज उनके उनको फोकुस करके आज हम विप से अगर मैं सिंपल सा क्वेशन पूछ रही हूं बस अपास अपा के पाटी लाइन पर आप मुझे बोलने में देंगे तो मुझे पलाती की हूँ है आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना सर आप मीडिया पेट लिया नहीं चाहती है मुझे आप मीडिया को टार्गेट कर आप रोचा ये तरीका है जब मैं बोलना शुरू होता हूँ आप मीडिया पर टाक करेंगे मैं मुझे बोलने तो दिजिए तो बोली तो दिक्कत करते हैं आपकी पार्टी के नेता ने कहा इस दो सवाल का जवाब दीजिए आपको इतना बुरा इस लिए लग रहा है क्योंकि आप असल की गराई में जानी रही है ने आप इस देश के अंदर क्या ये निपियार आप इतनी पड़ी लिखी और एंकर हैं मुझे बताईए आप से पूछ लेता हूं सरकार को चोड़ दो जिनेश भाई को चोड़ देत आप मेरे उपर सवाल मत कीजिए आप आपको बोलना है न आपनी बात रखनी आप रखिये ना कि आप सपा बसपा के पार्टी लाइन को सपोड़ करता हूं यह क्या बात हुई आप मेरे से सवाल कर रहे है चारे कि मैंसा शा佬र zdrow shirt bana यह कि इसकी चर्टि मैने पहली बात यह कही थी यह गलत दिशां में बात कर रहे है क्यों कि Лiten यह है कि यह दस साल पहले वाल ये नकीयर नहीं है जिसकी हम चरचा कर रहे हैं यदो साल पहले वान चाहता हूं मैं यह कहना चाहता हूं सरकार ने इस NPR के अंदर जो नई चीज़ें जोड़ी है जिस तरह से इसको बदला है अब हर एक आदमी तक उसको समझाने का प्रयाद में नहीं कर रहे हैं और किस तरह का इंका अतिवादी रविया है आज दुखे मंतरी यह कहना चाहते ह हैं कि मैं आपकी जमीन को बेच के अतिया लूँगा और संपत्ति कोट कर दूँगा मगर यह पताना नहीं चाहते हैं लोगों के बीच में जाकर के समझाना नहीं चाहते हैं कि जो जो चीज़ें हम ला रहे हैं उसका क्या एफेक्ट आएगा या उसको कैसे ठीक किया जाए या उसके अंदर क्या तब्दीदिये लाई जाएं या कोई कानून उने पास कर भी दिया है तो एक लोगों में विश्वास जगाने की भवना होनी चाहिए मगर यह सारी चीज़ें इस देश में नहीं हो रही और उसके अंदर ना केवल अखिलेश जी को मैं बताना चाहता ह देश के अंदर बहुत सारे लोग कैसे हैं बहुत सारे यूवक कैसे हैं बहुत सारे पड़े लिखेवर गैसा हैं जो इस देश के अंदर सरकार की मनमानी और अतिवाधी रबशिये के साथ कinsi नहीं चाहती वह बहुत से programmers के अपनी जांकारी नहीं देंगे जूकिनुना जां आप लगता ही आए मीडिया पे आप क्यों भी वरिश्ट पत्रका नहीं आप ने जो बोला क्या दस्ताल पहले वाला न्पी आ रही है यह चैए बिंदू अलग है और हम खुद अपने ग्राफिस में चला रहे हैं आप जिस तरीके से देखे सवाल सिर्फ उठ रहा है कि विरोध के लिए विरोध हो रहा है क्या आरपार के मुझ में कि अपसरकार जो भी पानून लाए जो भी नियम लाए हमें उसमें विरोध करना है इतना तक कहा है कॉंग्रस के लीडर्स ने कि अगर अखलेश यादव ने ये बात कही कि सीए के विरोध प्रदर्शन में जो भी हिंसक प्रदर्शन में रहे जिनके परिवार वाले घायल हुए ये हुए उन्हें पेंशन तक दी जाएगी उन्हें हम राशी देंगे अगर ह लाइन क्लियर रखिएगा ये सियासत के वर विपच्छ नहीं कर रहा है इसमें सत्ता पच्छ भी सामिल है उसको दो जो इतना कंफ्यूजर नहीं या विवात का भी सह क्यों बनाया है दो लाइन में क्लियर करता हूँ NPR CA को लेके जिस तरह देश में महौल गरम हुआ था अभी ठंडा भी नहीं हो पाया था उसको NPR लाया गया NPR no doubt देश के लिए बहुत आउश्यक है और हर आदमी का हर नागरिक का हर भारती का फर्ज बनता है कि NPR में सहयोग करे और करना चाहिए लेकिन आगर जहां भी पचच पर आरोप लग रहा है कि व्योध गलत डंग से कर रहा है वहीं सत्ता पचच पर भी आरोप लग रहा है और लग नहीं रहा है सही लग रहा है जो सत्ता पर सफाई में कह रहा है कि UPA गौर्मेंट ने भी तो किया था 2010 में किया था हम उसी को फालो कर रहे हैं देखिए दो लाइने यहां confusion create हो रही है एक CA को लेके तुरंत NPR आना और जो NPR है 2018 और 19 की जो Home Ministry की रिपोर्ट है उसमें एक लाइन लिखी हुई है NPR is the first step of the NRC जिस NRC को लेके विरोधरा लेकिन यह केवल इसी साल नहीं लिखी गई है यह UPA के टाइम लाई गई NPR जब स्टार्ट की गई थी मैं और क्लियर कर दू NPR UPA की टाइम 2010 में स्टार्ट की गई थी उस टाइम भी यह लाइन प्रियोग की गई थी चिदम्रम ने इसको accept किया था तो एक तो NRC का जो एक डर का माहौल पूरे देश में बना हुआ है जिसका उदारल असम है उसके कारण यह है और दूसरा जो है कि जो NPR का अगर सत्ता पच सफाई दे रही है कि UPA गवर्मेंट किया है 2010 में तो उस टाइम में पंदरा क्वेश्चन थे इस टाइम में 21 क्वेश्चन है उस टाइम का NPR इस से टप था तब फिंगर प्रिंट्स भी लिए गए थे आई की पूरी टेस्टिंग हुई थी इस बार वो कुछ भी नहीं है लेकिन एक सवाल ऐसा है जिसने विवात पैदा कर रखा है जिसको सत्ता पच को समझना चाहिए मेरे क्याल से उसमें जो आपकी डेटा बर्त आपके माबाप की डेटा बर्त और वो कहां पैदा हुए ये एक भरने का एक कॉलम दिया है तो आपको उसे एक लाइन जिस पर विरोध विपच्च कर रहा है पूरा देश अगर आपके अगेंस खड़ा हो रहा है तो आपको अगर वो अन्युवारता नहीं है उसकी इतनी आसकता नहीं है तो उस लाइन को हटाने की यह नहटाने की जो एक जिद्द है वो ये सीन जो क्रियेट कर रही है जिस पर विपच्च उसको हतियार बना रहा है उस हतियार के बारे पूरा विपच्च एक जो टो रहा है और सत्ता पच्च अपनी उसको आप ताकत कर ले या उसको अपनी एक अहंकार कर ले वो उससे एक कदम पीछे हटने को तयार नहीं है तो ले द जितनी भी पच्छ है चुकि इस तरह की आग लगाई जारे हैं इसलिए पहले पवन सोम जी कितना सहमत है निल मिश्रा से और ये जो बात कहीं कि एक लाइन जिसका जिक्र है कि अनिवार नहीं है तो इस पे सत्ता पक्ष को कहीं कहीं क्लारिटी लानी चाहिए क्या इस बात की क है उसमें डेटा बिल्कुल exact data मांगा गया है कि आप कबसे अरे हैं आपके मातार पेता का कहाँ पर है वो कबसे यहां पर रहते हैं तो उसमें चीज़ें बड़ी exact मांगी गे बिल्कुल वैसे हो रहा है कि जैसलिक है पुलिस की पुरानी थोरी रही है कि इसा भीड में किसी की तरफ भी गन करके आप बोली हैंड्स अप जो सस्पेक्ट होगा वो हैंड्स अप हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि यहां केवल उन लोगों को ढूंडने का कारिय करने चाहते हैं कि जो लोग यहां पर सस्पेक्ट हैं लेकिन इसमें कोई बुराई नहीं है क्योंकि देश के अगर हम लोग इस तरह से परिपेक्ष में देखे कि जहां पर हमें इन लोगों की पहचान करनी है या एक डेटा इखटा करना है उस डेटा के थुरू हमें जितने भी हम हमारी योजनाएं बनती हैं वो सारी उसी को देखके बनती हैं तो इस पर इतनी मारा मारी क्यों हो रही है ये बात समझ से बिलू भार है और क्यों इसके उपर जो है विपक्ष ने विपक्ष सारा विपक्ष भी इस पर एक तरफ नहीं है विपक्ष को यही पदा नहीं है कि हमें इस पे विरोध किस वज़े से करना है और हर एक व्यक्ति इस पे जो विपक्ष का है वो अलग-अलग बाते बोला है लेकिन सरकार का स्टेंड फरस डे से किलियर है कि हमें जितने भी सूचनाओं इससे मिलेंगी उन सूचनाओं की जो जो रिजल्ट है जो आएगा उससे ह कि पैनाने में बहुत आसानी हो जाएगी है तो यह हमेरे इंडिया के और हमारे निशन के इंट्रेस्ट में है उसके अच्छी के लिए हैं उसके भलाई के लिए हैं और यूपिय वगेरा में भी सत्राइगी जी जाये हैं कि जरूरी है अब इस पे जो राजनीती की जा रही है ये क्या आने वाले चुनाओं को देखते हुए कुछ तो मुद्दा चाहिए रोजगार चाहिए इस मुद्दे को विपक्ष उठा नहीं पाया चाहिए वो लोग सभा में कहले अगर अगर इतने अच्छे तरीके से रोजग तो हमें कहीं तो रोकना है तो इसलिए अब NPR हो CAA हो या हम इसको NRC से जोड़कर हम एक महौल क्रियेट कर दें ताकि फिर से हम लोगों का ध्यान खीच पाएं आपका फेलियोर हुआ कि आप रोजगार पर ध्यान नहीं खीच पाएं मुद्दा उठा नहीं पाएं लेकिन अब इसके बहाने आप स्यासर रहे हैं रमेश ठाकूच नहीं आप मुझे बुचा ये मुद्दे हैं कहां कौन सी पिपक्षी पाइटी है कोई मुद्दा उठा रही है अब ये तीर ऐसे मुद्दे आ गए NRC उसके बाद में CEA उसके बाद में NPR इन मुद्दों को लेके अ एक आध्वनीक परकरिया है जो हमेशा सारी सरकारे करते हैं यूरोपे नोटरी में आप चले जाओ तो जिस तरीके से भी आपने हवाला दिया पासपोर्ट का कि वो दस साल के बाद रिनू होता है बैसा ही ये रिनू होता है अच्छा हम जिस तरीके से जो डिवेट बैठी ह हुई है जो समाजबादी पार्टी की अद्द्यक्ष ने जिस तरीके से बात करी है उनके बात को और गौर से हम सोचें उनके प्रकास डाले तो मुझे लग रहा इतनी हमारी तो उमर नहीं है लेकिन चार पांच दसक पहले अगर थोड़ा समझा के देखें जो बिहार के जो नकसलबाद इलाके थे जो जिले थे उनमें क्या हुआ था जिस समय यूडियाई लाने की कोशिस करी गई थी जिस समय आधार लाने की कोशिस करी थी उन्होंने उस समय समाजबादी पार्टी के जो नेताई समय कह रहे हैं कम अवेस उन्होंने बैसा ही कहा था कि हम आधार न अगर मुद्दा ये उठ रहा है ना मलब इतना भरम फैलाए जा रहा है पॉलिटिकल पार्टियों की तरफ से अगर नर्सी सही से लागू होता है सुईता जी तो आप देख लेना पूरा का पूरा जारकंड खाली हो जाएगा एक नहीं बचेगा किसी के पास कोई बहां पे प पूछा जाके मैंने का आपके पास क्या है यहां पे रहने के लिए उन्होंने का हमारे पास कोई वरूफ नहीं है तो ये सारी चीजों को अगर समाबेस अगर हम देखें पॉलिटिकल पार्टियों के पास ऐसा कोई मुद्द ही नहीं है कि हम उस पर उठाएं ये बहुत पास कोई सोशल सेंस नहीं है मानव जीवन का कैसे विकास हुआ भारत के लोग जंगलों से चले जिंदेगी में शेहरी जिंदेगी में अब यहीं है किüber डीर मां पाते हैं अरे नावे का प्रण साथ को एलिन नहीं है कि इन रहा चांप लिए जोब पर रहे हैं वाँ आगें बोट जिल पहली बात तो मैं यहां बिल्कुल बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल अलाओ नहीं करूँगी, आप बोल देंगे कि मैं बीजेपी का जॉब कर रही हो, मैं सुन लूँगी, मैं सुन लूँगी सर, बिल्कुल नहीं सुनूँगी, पहले मेरे बारे में पता कर लीजे, एक दीवेट में कहाती ऊहाँ निया बीदे चॉट के बात करूं कि जबी घुले आपाहow के एगुंडागर्दी है सब्सक्राइब कि आपके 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 समाजवादी का आपके आपके मुझे राज है आपने इस्पेक्टर की हत्या हुई इन्हों प्रपव्हादी कि आपके आपके अपके आपके आपने आयारा ये धाटिवार्य घ्nellमी मैं और सब्कूल सब्कूलन है और bets अब आप से अभी बाद है आपने वह नहीं यह अधिकार है आप मेरे मूह में अपने शब्द नहीं डाल सकते लिए ईटाभी आप समाजवादी को टार्गेट कर रहें आप लिए प्लीज प्लीज डिया अपके निता प्र वार बार बार कह रहा है रहा है मैंने वह नहीं क्या चल रहे है चाहते क्या है मैं नहीं बरूगा तुम भी मदरो ये क्या बात हो गई प्रणाव कर दो आप इनका प्रणाव जी रुख जाईए आप मुझे नहीं बताएगा मुझे डीपेट का शॉपिक्त आप मुझे नहीं बता सकते आपको बैठना बैठने शूमें लेकिन प्लीज नावे दयाज आप में शब्डों का संजील जी मैं आप से नहीं बोल रही ह मैं आपकी भाषा से संतुष्ट नहीं हूँ आप कुछ भी बोलेंगे आप कुछ भी बोलेंगे मैं किसकी जॉप करती हूँ यह पहले डीटेल लेकर बैठना रही हैं आप अपने शब्डों को वापस ले रहे हैं मैं बिल्कुल मेरा सावान यह है कि कर आप आर नाइन से जॉप करते हैं तो आप मुझे संतुष्ट कर लेकिंगे तिससे आपके साथ आपको वापस ले लिए मैं आपके साथ आपने लगातार विपक्ष के ओपर हमलावा रही हैं मैं आपके साथ कंटिन्यू नहीं करूंगी जब तक आप अपने शब्द वापस नहीं लेंगे यह तरह की बिल्कुल नहीं बगास करूंगी बिल्कुल नहीं करूंगी और अपने शब्दों को वापस ले ले आप किसी आइंकर पर इस तरह से उंगली नहीं उठा सकते बैट के गोधी मीडिया क्या करते रहते हैं सर आप लोग आप लोग नहीं उठाने देते हैं दिनेश जी कंफ्यूजन बीजेपी क्रियेट करिए एक मिनट कंफ्यूजन बीजेपी क्रियेट करिए देखे आनिल मिश्रा ने जो पॉइंट उठाई उस लाइन के बारे में सर दूसरा दूसरा मैं कोट कर रही हूँ 23 जुलाई 2014 को ततकालीन केंद्रे ग्रिराजमंत्री किरन रेजुजू ने राजसवा में एक लिखित जवाब में कहा था सरकार ने नैशनल रजिस्टर ऑफ इनन सिटीजन बनाने का फैसला किया ये नपियार के डेटा के आधार पर तैयार किया जाएगा अब देखिये अब मैं उत्तर दूँ हाँ आप दीजे आइसा है स्वेता जी लगभग 34 मिनेट के डिवेट हो गई मैंने एक सब्द बोला नहीं और अगर आपका अनमुती हो तो आगे बोलू और निवेदा नहीं कि मैं किसी के बीच में नहीं बोला हूँ तो किरपया करके मेरे बीच में बोलियेगा नहीं और कई तरह अमनिस्चित तोर पर अनिल जी के भी और आपके भी सवाल का जवाद दूगा लेकिन उसके पहले तमाम सारे सवालात खड़े हुए थे मैं चाहता था सबका जवाब में बीच में मैं भी बोल के दे सकता था सबसे पहले जिस पर हमने चर्चा किया कि अखलेस यादो का जो स्टेटमेंट आया है जिसको लेके हम लोग चर्चा कर रहे हैं नपियार पर होगी वो तो पता चले का कौन सा धारा लागू हो गए आप कहीं इलियन से नहीं आए और परमोत तिवारी जी कांग्रेस के इनेता उनका बाइच चला रहे थे उन्हों ने कहा खिलेस यादा व विदेश चे पढ़के आए मुझे सर्म आती है अच्छी बात है लोगों को आपे मैं पढ़निये तो आपको ज्यादा घ्यान हो गया है अगर अपने हिंदुस्तान में पढ़ा तो आपको ग्हान में आप लिएpek आप हिंदुस्तान की सिच्छा को अपनानित कर रहे है नहीं पर जितने लोग हम इक पता लेकिन हम उस द्रेस के रहने वाले हैं जहां जब लोग इनुवस्टी की करपना करते थे तो तक्सिला और नालंदा जैसे बिस्विद्धाले चलते थे 22 तो हमारे पास सहिचिक संस्थान थी लोग जब पहले बिस्विद्धाले की बहुत करें किसी के बीच नहीं बोला ना ब कर देता हो अगर इनको तैया करना तो में जाओ तो इससे पेले एंसे भूट लिए गाजी पुर संदे मंटिक डियेत करता हूं तो परेगा सुनना परेगा पनसर सुनना परें नहीं की नेताओं को ना तो आपको सर्माती नेताओं को पहले लाइन पर देखा इंपको इनको इंका चलत देखिए आठी ने आठी तरही पहले तो नद करा दियार किया आप मुझे अब आप ने करिये कि मुझे एक में ने पोलना है अगी नहीं पॉलना है सब्सक्राइब गर्ट ने पुस्टाइब लगाई में तो ने इस सब्सक्राइब देजिए पॉइट पे ते यहां जावियद बैटके कहते हैं यह हरपा सबता शिका रहे हैं किसी की बीच में बोला इसलिए किसी की बीच में बोला आपका कोई सवाल है मुझे पूछिए दूसरी चीजिए इस तरह से तो कांग्रेस के निता का चृत और समाजवादी पाटी का चृत आप अपना कहें रोजगार चाहिए। येन प्यार बनता किसके लिए है। इतनी का मौन संस तो होनी चाहिए। यही NPR जब कांग्रेस लेके आई थी, तब तो आपको बहुत अच्छा था, कोई आपती नहीं, यह NPR के माध्यम से जो डेटा कलेक्ट होता है, उसी के हिसाब से रोजगार की योजनाय देश में बनती है, अगर इतनी बेसिक जानकारी नहीं है, तो मुझे लगता है कि बेसि आप जब कोई फार्म भरते हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे कॉलम होते हैं, जो सब पे लागू नहीं होता है, जिसके चर्चा अनिल जी नहीं कहा, कि जो कंपलसरी नहीं है, अगर पिता जी के डेटा आप बर्थ मांगी गई, आपको जानकारी नहीं है, तो उसमें ऐसा नहीं करते हैं, आप आएंगे नहीं चर्चा में, यह चरित कांग्रेस पार्टी खाता, जब आप बुलाएंगे, तो आप इस्टूडियो में अगर राष्टी चैनल पर आप आरोप लगाएंगे, यहां पर भारती जनता पार्टी का पच्छ नखने के लिए जानु जी ना, मैं बड़ी बात नहीं करा। अब दूसरी चीज़ सोहता जी देश के विरोजगारों को रोजगार सरकार को देना चाहिए अरे तो दिया 47 साल में 47 येर्ज में अब रोजगार की शब्ड विश्क रहे हैं आप एंपीर बता दीजी अटाइंगे की कैम के देश के एनको रोजगार देती हैं आज बिरोजगार हो गये न score कान आपको निगेला जारखन प्रतिशत पर आगे अपने रोजगार को देखें आप अरे स्टा जी ये इसी दिवेटि आपको पसंद नेगे जब बोलेंगे ये किस से लागी ये बाचन सुनने आए टिकिट के आए अरे चलेगे ये इस पर बताइए आपको सुनना पड़े हैं तो शुरूर मैं आपको बो रोजगार चिनेगा देश की जनता नहीं आपको रोजगार की बात अर्थ वेवस्था की बात देखें ये तो आप मानेंगे ना कि बेरोजगारी का दर बढ़ा जीडीपी की ग्रोथ देखने अर्थ वेवस्था जिसको लेकर अब जो तमामें पक्षी पार्टियां सरकार क जान रहे हैं लेकिन क्या ऐसी बात है कि इन सब मुद्दो पर भी आपकी सरकार को फ्रेंट फूट पर आकर बताना चाहिए कि किस तरह से योजनाए हो रही है या एक्जिक्यूशन में कमी हो रही है कहां कमी हो रही है आप लाईए नसर सी लाईए आप एन पी आर लाईए देश की जनता सपोर्ट करिये लेकिन अगर टामाटर के भाव बढ़ जाते हैं प्यास के बाव बढ़ जाते हैं आज भी नहीं घटे सर अगर आप बढ़के जवाब दीजिए गा तो क्यूं आप पर उंगली उठेगी हो गया जवाब दूआ हाद दीजिए रोजगार कह रहें कि आप बढ़ा नहीं ना मैं एक विभाग का वाइस चेर्मेन हूं हमारे हैं 94 के बाद कोई सेलेक्शन नहीं हो तो संजेजी की भी सरकार थी आज हम लोगों ने स्टारी दूड़ी आया हम विमारी हो रहे हैं इन ही को सब्सक्राइब करना चाहिए आप जवाब ही नहीं हो हमें को जाने हैं प्रयोक करना चाहिए आप बताइए हम को जानने चाहिए कहा करना चाहिए यह थोई देखना है अभी थोड़ी देर पहले मेरे उपर आरोप लगा रहे थे कि मैं बीजेपी से सवाल नहीं कर रही हूँ मेरे शब्दों से वो खुश नहीं है मेरी बोली भाशा से खुश नहीं है अब जब सवाल पूछ रही हूँ तो आप लोग उनको जवाब भी नहीं देने देरे अब यह सब्सक्राइब करने के लिए कि हम आपके मुद्दों को उठा रहे हैं यह तमाम पॉलिटिकल पार्टी ने एजेंडा अपना लिया है कि सब कहे हम तो हित की बात कर रहे हैं लोगों की लोगों का तो कोई सोची नहीं रहा है यह देखे सवाल पूछा मैंने रोजगार और इस पर तो उस पर भी सभी पार्टी आ गया रहे सुनना चाहिए कि क्या बोल रहे हैं लेकिन नहीं तो यह क्या तमाम पॉलिटिकल पार्टी ने एजेंडा अपना लिया है कि गुम्राव कैसे करना है जनता को कैसी करना है देखिए अभी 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 देखिए सुनी आप पूछना है देश को रहते हैं कितनी बच्ची हैं कितनी बच्ची हैं आप पहले मामले को समझे अभी अच्छे तरीके से आकलित करके इन चीजों को बताया पहले मामले को समझे कि वो है क्या फिर अभी सबसे बड़ी वात किये मैं नावेत अयाज साब की बात पर व्रोद करूँगा कि हम पत्रकारों पे कोई भी अगर हम कोई विप्रीत किया इनके उसके कोशन पूछते तो तुरंत यह हमें गो पोचने का प्रियास करो हर बात पे इस तरीके से आरोफ लगाना या इस तरीके से कहना कहीं ना कहीं बड़ा दुर्भागिया पूल होता है किसी भी पत्रकार के पास वो अनुमती होती है रो इस तरीकी की बात कर सकता है लेकिन पत्रकारों की आवास दबा के जिस तरीके से हला मचारा भी पक्षा है वो कांग्रेस है मैं इनको भी देख रहा था सभा के सयोगी मेरे साथ बैटा ही यह कहीं न कहीं गलत होता है अरे आप घटना पे चर्चा कीजिए कम से कम इस डिबेट के पंद्रा से भीडिया की विश्वत नहीं आता है दंता के निया है राजनेतिक पाट्यों की नहीं है अब आप किसी पर बीक्तम अरोफ लगा देते हो अब आप पर को भी आरफ लगा सकते हैं अगर एक अगर एक अगर एक आप आप तालेस हो चुके हैं सर कुछ निकल के नहीं आएगा योग्री जी मिला कहना है कि क्या पॉलिटिकल पाटियां तमाम क्योंकि देखे एलेक्शन हैं हम देख रहे हैं क्यूपी में एलेक्शन होना है 2022 में सपा अनाउंस कर चुकी है हम अकेले अपने दम पर लड़ेंगे सपा बसपा के रास्ते तो लग हो गए लेकिन यहां तो कई न कई सोच मिलती नजर आ पहले उसकी तकनी की बात तो समझो कि वह कहना चाहरी है इस चीस से प्रब्लम क्या आपने एक बात अच्छी कहीं तो रहा है और इसमें कहीं न कहीं सामने इस पर समझ में आ रहा है कि कोई भी अगर चर्चा है तो उसकी आधार पर तुरंत केंदर पे चड़ाई कर दो अप यह बहुत अच्छी बात है लेकिन जब तक आप अपनी बातों को तरीके से नहीं कर बता पाओगे परजेंट अगेल आपकी मजबूत नहीं होगी तो मुझे लगता है आपकी राजनीती खत्रे में पड़ सकती है लेकि कमी तो सरकार में भी रह गया जो बहुत अपनी बात को क्याना में अपनी तरीके से रख पार यह प्रॉब्लम क्या है इन लोगों के साथ कि यह जो लगातार बैक टू बैक जो घटना हुई दारा 370 राम मंदिर इसमें विपक्ष को क्या लगा इनके सारे शौट जा रह है वो कहीं न कहीं होती है ऐसा नहीं होता कि केंज जो या इस समय से सरकार कर रही है लगा किया ऐसा सारे शौट चले गए तो हम लाने वाले से क्या हुआ है अब इतने सी ने बात कहीं कि जंदर इसकों को हम देजिया आप सो जोड़ा एडून करना चाहूंगा इसमें इतनी जोड़ से ओल के जूट सच्झनी होगा विपक्ष के विपक्ष के हमारे दियक के बैंने बात एडून करना चाहता हूं कि हमारे पास विपक्ष के पास बहुत सारे lég थे और मुद्दे हैं लेकिन ये हमारे विपक्ष का काम होना चाहिए कि जो एक्च्वल मुद्दे हैं उन मुद्दों पर हमें बोलना भी चाहिए और उनको बहुत मजबूती से लोकदंत में उठाना चाहिए लेकिन जो सरकार की नाकामियाँ है जो नाकामियाँ भी है सरकार की उसको हम अच्छी तरह से भुना नहीं पा रहा है कोई भी प्रक्ष लेकिन इस देश का हर इंसान जानता है हर व्यक्ति जानता है कि सरकार की उपर खेल रही है जैसे कि बेरोज गारी एक बड़ा बुद्धर आए उसके अलावा जो है जाकिये हिंजा चलिए मैं पॉइन समझ गई लेकिन अनिल इसका जी याद होगा कल भी हमने बात की थी तो इसके चात्राइं सब्सक्राइं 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 पूरा रिकोर्ड है बाइडा आगे शिक्षा मत्र पिटे लाते हैं जेन्यू को शाद्र कंपीस की मान लेकर आए पापने पीड़ते दे रहे प्रदेश में पिसानों के गोड़ी चलवा देते हैं जानने की लगें सो गोड़ी चलवा देते हैं आपके पास चुनने के लिए सुनाने की नहीं होती है यह वह बसपा यह वह नावे दयाद है और यह वह सब्सक्राइब चौदरी है जो कुछ दिन पहले साथ गार जीतने के डर से व्याचारिक मत्वेद बुला दिये साथ भूल गयते नावे जी नावे जी यह साथ क्यों दिया आप दो खुल नियाद कीजिए तो भूब तो भूब तो भूब तो भूब तो भूब तो पर ने वाले वाले वीजेश कुमार और वीजेश के घड़वन्दन से बाद कीजिए कि चल्चाने कोई ने सुनपारा है कोई ने सुनपारा है और तो दोन नहीं कोछोगी होगी और अप लोग कहीं दिखाने लाइट में रहेंगे चोटिस तब हम लोग पत्रकार है कुछ मनें विकार है कुछ आप लोग भी बोलने का मौका देशा अनिल मिश्चाव को सुनें आपके बीचि मोला आपके बात कर दिया आप आप जीकिरा अपने लुग देश्चाव मोला इन वा पॉंचर प्राइशना इस नाने पर लिगे द यह याद रही है आपको पर याद रही है दो बड़ी पार्टिया ऐसे आपस में प्लीज सुन देखने को मिला है पूरे देश में देखने को मिला है इसका कारण समझ दीजिए एक राजनीतिक जो विचारधारा थी जो देश के प्रतले की चला करती थी वो आज की डेख में राजनीतिक विचारधारा दो भागों में बट रही है जिसको नरम पंथी कह लीजे गरम पंथी या दच्छल पंथी वाम पंथी उन विचारधाराओं में जो एक दूरी बनी है जो एक सम्द कहा जाता है कि मतभेद के द्वारा पूरा देश हमेशा चला जहां सत्तापर्च और विपच्छ इस देश को इस तना आगे ले गया लेकिन आज वो मतभेद इसकदर मनभेद में बदल चुका है कि उसमें देखे कोई एक नहीं विपच्छी नहीं सत्तापच्छ भी जिम्मेदार है सत्तापच्छो या जनता ने उनको चुनके इतने बहुमत से बिठाया बिलकुल सच है लेकिन सत्ता अगर आपको मिली है जनता ने बैठाया आपको मैं किसी एक कानून क्ली नहीं करा हूँ तो अगर वहां जाके आप आज समयधानी या जिसको गुरूरता के साथ आप कोई ऐसी कारवाई करें आप मेरे बात करें नहीं तो नहीं है एक है राष्टवाद और एक है परिवारवाद तो परिवारवाद हो नहीं होगो आप करें नहीं है लेकिन चर्चा का कभी कोई निष्कर्स निकलना बहुत ही ज्यूंट होता है लेकिन क्योंकि मैं आपने डिवेट को पॉजिटिव नोट पर एंड करती हूँ तो पॉजिटिव नोट यहीं है होगा कि नहीं होगा लेकिन आपके साथ जरूर कुछ हो सकता है तो फिर आप सोचिए समझिए फिर कोई फैसला लीजिए चलिए इसी पॉस्टिक नोट के साथ चर्चा को यहीं वराम देती हूं आप देखते रहिए आर नाइन टीवी सिर्फ खबर के लिए हमें नहीं चाहिए एंपियार हमें चाहिए रोजगार पहला मैं होंगा जो कोई सौम नहीं भरेगा भार्म के अधार के नागुटा ना रखी जाए